नमस्कार दोस्तों, SK Sharma2268 channel आपका स्वागत करता है। सपने में बहता हुआ पानी देखना देता है शुभ और अशुभ संकेत। तो आइए जानते हैं, सपने में बहते हुए पानी को देखना शुभ माना गया, पर यह निर्भर करता है कि इंसान ने अपने सपने में किस प्रकार के पानी को देखा। अगर व्यक्ति सपने में स्वच्छता बहता हुआ पानी देखता है तो उसे अत्यंत ही शुभ माना गया है और यह सपना भविष्य में कई सारे शुभ संकेत हमें प्रदान करता है। पर अगर इंसान सपने में गंदा पानी बहता हुआ देखता है तो इसे अत्यंत ही अशुभ माना गया। इन्हीं सब सवालों के जवाब आज हम आपको इस वीडियो में देने जा रहे हैं। हर बात की तरह हम आपको कुछ उपाय भी बताएंगे जिनका उपयोग करके आप अपने शुभ सपनों का फल जल्दी प्राप्त कर सकते हैं और किसी अशुभ सपने के प्रकोप से बच सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि सपने में बहता हुआ पानी देखना हमारे लिए शुभ होता है या अशुभ। नंबर एक, शास्त्रों के अनुसार सपने में बहता हुआ पानी देखना अत्यंत शुभ माना गया, पर एक बात का ध्यान रखें कि पानी साफ और स्वस्थ होना चाहिए और अगर आपने साफ पानी बहता हुआ देखा है तो अत्यंत ही शुभ होता है। और इस बात का भी संकेत होता है कि भविष्य में यानी आने वाले समय में आपकी कोई ऐसी इच्छा जो काफ़ी वर्षों से पुरानी ना हुई हो उसके पूर्ण, पूरे पूर्ण होने का समय आ गया और जल्दी आपको धन लाभ के अवसर भी मिलने वाला है। बहता हुआ साफ पानी सपने में देखना इस बात का भी संकेत होता है कि जीवन में आ रही बाधाएं, परेशानियां और कष्टों से आपको मुक्ति मिलने वाली है और ईश्वर की कृपा से आपके और आपके परिवार में सुख शांति का आगमन होने वाला है। उपाय है, अगर आपको अपने सपने में बहता हुआ साफ पानी दिख-, दिखाए तो आपको चाहिए कि किसी नदी किनारे जाकर जहाँ साफ सुथरा पानी बहता हो वहाँ पर एक केले का पौधा लगाइए। ऐसा करने से भविष्य में शुभ फलों की प्राप्ति जल्दी होती है। नंबर दो, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सपने में समुद्र का बहता हुआ पानी देखना अत्यंत अशुभ माना गया है। यह इस बात का संकेत है कि आने वाले समय में आपका मान सम्मान समाज में खराब हो सकता है और कार्यस्थल में या व्यापार में वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, जिसके कारण आपको काफ़ी अधिक मानसिक तनाव होगा और आर्थिक हानि की भी संभावना बनती है। इस सपने को देखने के बाद आप जरा भी भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है। हमारे द्वारा नीचे बताए गए उपाय को करके आप भविष्य में आने वाली समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। उपाय है, अगर आपको सपने में समुद्र का पानी दिखा है तो आपको चाहिए कि गुरुवार के दिन एक पीले नींबू पर अपना नाम लिखकर अपने सर से एक घड़ी की दिशा में इक्कीस बार घुमाइए और इस लोहे की चाकू से चार टुकड़े में काटकर चौराहे में रखकर आ जाइए। नंबर तीन, सपने में बारिश के पानी को बहता हुआ देखना अत्यंत शुभ माना गया है। यह सपना हमें कई सारे शुभ संकेत देता है। इस सपने का अर्थ है कि भविष्य में आपको कई सारे शुभ समाचार मिलने वाला है, जिसके कारण आपके और आपके परिवार में खुशियां का मोहल्ला बना रहेगा और आप में एक नई सकारात्मक ऊर्जा संचार होगा। जो भी इंसान अपने सपने में बारिश के पानी को बहता हुआ देखता है उसके करियर या व्यापार में उसे अपार सफलता मिलती है और धन के आगमन में वृद्धि होती है। इसका उपाय है, जो भी इंसान अपने सपने में बारिश का पानी बहता हुए देखता है उसे चाहिए कि मंगलवार के दिन तीन मुट्ठी काले तिल किसी साफ सुथरे बहते हुए में पानी में प्रवाह कर दे। ऐसा करने से भविष्य में प्रगति और उन्नति के प्रबल योग कुंडली बनते हैं। नंबर चार, अगर व्यक्ति को सपने में गंदा पानी बहता हुआ दिखता है तो इसे ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अत्यधिक अशुभ माना गया है और इस बात का संकेत है कि आने वाले समय में आपको काफ़ी अधिक कष्ट और परेशानियां का सामना करना पड़ेगा। आपको नौकरी या व्यापार में धन की हानि भी हो सकती है। इस यह सपना इस बात का भी संकेत है कि आपको ज़मीन का वाद विवाद कोर्ट कचहरी के मामले में भी फंसना पड़ सकता है, जिस वजह से आपको काफ़ी अधिक मानसिक हानि होगी और समाज में भी अपमान की स्थिति उत्पन्न होगी। इस सपने को देखने के बाद आपको बिल्कुल भी भयभीत होने की ज़रूरत नहीं है। हमारे द्वारा बताए गए उपाय को करके आप भविष्य में आने वाले दुष्परिणाम से बच सकते हैं। उपाय है, ग्यारह सोमवार शिव जी का व्रत रखें और व्रत वाले सोमवार शिव मंदिर जाकर शिव जी को दूध से अभिषेक करें, उन्हें धतूरे और बेलपत्र अर्पित करें। ऐसा करने से भविष्य में आने वाले संकटों से आपको छुटकारा प्राप्त होगा। नंबर पाँच, सपने में बाढ़ के पानी को बहते हुए देखना अत्यंत ही दुर्लभ सपना है और लाखों में से किसी एक को यह सपना आता है। यह सपना ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अत्यंत अशुभ माना गया। यह सपना इस बात का संकेत है कि भविष्य में आपको या आपके परिवार में किसी को स्वास्थ्य संबंधी समस्या हो सकती है, जिसके उपचार हेतु आपको काफ़ी अधिक धन की आवश्यकता होगी। इस सपने को देखने के बाद भूलकर भी किसी को धन उधार में ना दे और ना ही किसी से धन उधार ले। प्रॉपर्टी में भी निवेश सोच समझ कर ही करें, अन्यथा आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। उपाय है इसका, इक्यावन मंगलवार या शनिवार हनुमान जी के मंदिर जाकर एक पाठ हनुमान चालीसा का और एक पाठ हनुमान अष्टक का करने से समस्त बाधाओं से मुक्ति मिलती है। नंबर छः, यह सपना काफ़ी सामान्य सपना है और अक्सर कई लोग इस सपने को देखते हैं। इस सपने के संकेत भी काफ़ी साफ है कि आने वाले समय में आपके हर काम थोड़े से परिश्रम से ही बनते चले जाएंगे और अगर आप किसी स्वास्थ्य संबंधी परेशानी से काफ़ी समझ समय से जूझ रहे हैं तो उससे भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। यह इस बात का भी संकेत देता है कि आने वाले समय में आपको उधार दिया गया धन वापस मिल सकता है और ऐसा सपना देखने के बाद प्रॉपर्टी में निवेश करना काफ़ी शुभ माना गया है। नंबर सात, यह काफ़ी शुभ सपना है और कुछ ही भाग्यशाली लोगों को आता है। इस पृथ्वी में जिन्हें यह सपना दिखाई देता है, इस सपने का अर्थ साफ है कि आपके और आपके परिवार के ऊपर भगवान की कृपा दृष्टि बनी हुई है और उनके आशीर्वाद से आपके जीवन में सुख और शांति हमेशा बनी रहेगी। अगर आप भी उन भाग्यशाली लोगों में से हैं जिन्हें यह सपना दिखाई देता है तो आपको चाहिए कि आप अपने इष्ट देव के मंदिर जाए और उनकी सच्चे मन से पूजा अर्चना करें और उनको भोग में सफ़ेद मिठाइयाँ का भोग लगाइए और उनमें से प्रार्थना करें कि आपके और आपके परिवार के ऊपर हमेशा अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें। दोस्तों, ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरी YouTube channel SK Sharma2268 को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके हमारा मनोबल जरूर बढ़ाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना न भूलें। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद दोस्तों।